हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School Atrauli Aligarh से। आज हम क्लास फोर्थ में चैप्टर सेवन विद्यालय में अनुशासन की रीडिंग करते हैं। ओके, यस, देखिए बेटा, चैप्टर नंबर है सेवन, नाम है विद्यालय में अनुशासन। ओके, यस, देखिए, प्रिय अनुज मनमोहन, ये पत्र है सस्नेह आशीर्वाद। मुझे विश्वस्त सूत्रों से पता लगा है कि तुम अनुशासन की अवहेलना करते हुए दुर्विनीत दुर्विनीत और उद्दंड बनते जा रहे हो। क्या लिखा है कि तुम अनुशासन में नहीं रहते हो और शरारती भी बनते जा रहे हो। तुम्हारी इस कुत्सित प्रवृत्ति को सुनकर मेरे हृदय को बड़ी ठेस लगी, यानी जो गलत भावनाएँ तुम्हारे अंदर पल रही हैं उससे मुझे बहुत दुख हुआ। तुम्हें मार्गदर्शन के लिए मैं कुछ सुझाव लिख रहा हूँ। आशा है कि तुम अपने, तुम उनको अपने जीवन में ढालने का प्रयत्न करोगे। अनुशासन जीवन का मुख्य आधार है। यह उस सदाचार की नींव है जो जीवन का मुकुट और गौरव है। यह बड़प्पन और गौरव की सोने की कुंजी है। यह जीवन की वह प्राणवायु है जिसके बिना न तो मानव और न समाज ही कभी जीवित रह सकता है। यानी बिना अनुशासन के न तो मनुष्य का जीवन सही से व्यतीत हो सकता है और न ही समाज की कल्पना की जा सकती है। बिना अनुशासन के जीवन वैसे ही है जैसे पतवार के बिना जहाज। यह हमारे उन भावों पर अंकुश रखता है जो हमारे विनाश के निमित्त हो सकते हैं, यानी जो विनाश के कारण होते हैं उन पर अनुशासन क्या लगाए रखता है, अंकुश लगाए रखता है। विद्यार्थी जीवन में भी हम इसका शिक्षण सुचारू ढंग से प्राप्त कर सकते हैं। वैसे तो जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अनुशासन का महत्व है, पर विद्यालय में इसका महत्व सर्वोपरि है, यानी सबसे ऊपर है। विद्यालय के प्रत्येक छात्र को अनुशासन का पालन करना चाहिए, क्योंकि यही जीवन में उन्नति का प्रतीक है। उन्नति का प्रतीक क्या है? अनुशासन। अनुशासन के अभाव में हमारा समाज मिट्टी के घरौंदे के समान गिर पड़े। घरौंदा होता है घर, तो मिट्टी का जो घर बना लिया जाता है तो कैसे गिर जाता है? बहुत जल्दी से ही गिर जाता है। उसी तरह अनुशासन के बिना भी हमारा जीवन बेकार है। कक्षा में क्रीड़ा क्षेत्र यानी खेल का मैदान और अन्यंत्र भी अनुशासन की आव, यानी सब जगह कक्षा में भी, खेल के मैदान में भी, सभी जगह अनुशासन का हमें पालन करना चाहिए। अनुशासन प्रिय विद्यार्थी ही अच्छा सैनिक बनकर देश का प्रहरी बन सकता है, यानी रक्षक। गांधी जी ने अनुशासन को जीवन में सुचारू रूप से ढाला था।
इसी कारण उन्हें विश्व में ख्याति प्राप्त हुई, यानी प्रसिद्धि, ख्याति प्रसिद्धि। स्वतंत्र भारत में तो विद्यार्थी को अधिकाधिक अनुशासन प्रिय होना चाहिए, क्योंकि इसी से हमारा देश चतुर्मुखी उन्नति कर सकता है, यानी चारों तरफ़ की उन्नति कर सकता है, सभी दिशाओं में उन्नति कर सकता है और उसकी सुरक्षा स्थायी हो सकती है। अनुशासन का पालन करना आरंभ में कुछ अखरता अवश्य है, पर इसका फल मधुर होता है। अनुशासन प्रिय छात्र ही अपने देश के गौरव को बढ़ा सकता है। आशा है तुम इस पत्र को पढ़ने के बाद दुर्विनीतता और उद्दंडता को छोड़कर अनुशासन प्रिय बनोगे। ऐसा करने पर ही तुम्हें अच्छे नागरिक बनकर देश सेवा कर सकोगे। यस बेटा, क्या बोला है कि हमें क्या करना चाहिए? अनुशासन का पालन करना चाहिए। घर में घर के अनुशासन होते हैं, स्कूल में हर जगह के अलग अलग अनुशासन होते हैं, तो उनको हमें क्या करना चाहिए? अपने जीवन में उतार लेना चाहिए और उन्हें फॉलो करना चाहिए। तभी हम क्या बन सकते हैं? हम बच्चे हैं तो अच्छे बच्चे बन जाएँगे और लास्ट में क्या करेंगे? देश सेवा करके जो भी काम करेंगे विद ऑनेस्टी, ईमानदारी से कर पाएँगे। सो बाय बेटा।